नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और जो group D का एग्ज़ाम हुआ है आज, उसको लेके अलग अलग चैनल पे, चाहे मैथ, रीजनिंग, साइंस या जीके का जो भी क्वेश्चन है, उसको लेके अलग तरह का ये आया है कि बहुत आसान है इस टाइप टाइप का, लेकिन रियलिटी थोड़ा अलग है। जो मेरा भी करीब बीस पच्चीस लोगों से बात हुआ स्टूडेंट से, और सब ठीक ठाक स्टूडेंट हैं जिनका सीजीएल में भी, एनटीपीसी में भी, इसमें भी रिजल्ट रिजल्ट आया हुआ है, तो ठीक ठाक स्टूडेंट है। उनसे जो बात हुई तो वो पूरा अलग था। पूरा बात करेंगे, पर इससे पहले बता दें कि टेक्स्ट बुक का प्रैक्टिस सेट तो आप लगा ही रहे हैं, पर इसका अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं प्रॉपर, प्रत्येक सब्जेक्ट का सिलेबस वाइज उस तरीके से पढ़ना चाहते हैं, वो भी अच्छे शिक्षकों से, तो टेक्स्ट बुक ने लॉन्च किया है सुपर क्लास, जिसमें भी अफोर्डेबल प्राइस है, जैसा कि टेस्ट का प्राइस है वैसा ही मिलेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कोड यूज़ करना है M V O twenty, जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट होगा वो आपको मिल जाएगा। संभवतः महीने का डेढ़ सौ के आसपास प्राइस आता है, तो ठीक ठाक ही है, तो ज्वाइन कर सकते हैं आप। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोड यूज़ करना है mvo ट्वेंटी लगाना है। अब बात करते हैं एग्ज़ाम का। तो सबसे पहले तो रेलवे का ये गलती है कि जैसे फर्स्ट फेज़ में तीन जोन का एग्ज़ाम हो रहा है, तो अलग-अलग दिन अलग-अलग जोन का लेता, जिससे नॉर्मलाइजेशन का इम्पैक्ट थोड़ा कम पड़ता। तो ऐसा नहीं है, सभी शिफ्ट में तीनों, मतलब तीनों जोन का है, तो जिससे क्या होता है थोड़ा खिचड़ी टाइप का नॉर्मलाइजेशन होगा, तो ये थोड़ा गड़बड़ पड़ेगा इम्पैक्ट स्टूडेंट के लिए, पता नहीं किसका क्या होगा। अब बात करते हैं एग्जाम स्तर का। तो जो first shift का क्वेश्चन था, कंपेरिजन करें सेकंड थर्ड से, तो वो थोड़ा आसान था जीके का मेनली। लेकिन हाँ, इससे पहले मैं एक वीडियो बनाया था, इसमें कहा था कि रीजनिंग अच्छे से पढ़िएगा, सिटिंग अरेंजमेंट के प्रश्न बहुत अधिक आएंगे। तो बहुत लोग कमेंट कर रहा था कि एनटीपीसी से क्या तुलना कर रहे हो, ये सब चीज़ निगेटिव ही कंपेयर आ रहा था। पर मेरे भाई, जिनका अब तो नज़दीक एग्जाम है उनका तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, जिनका अभी लंबे दिनों के बाद एग्जाम होने वाला, पाँच छः दिन टाइम है, वो लोग सिटिंग अरेंजमेंट ये सब चीज़ अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि घुमा फिरा के आठ से नौ प्रश्न जो है इस सब से आ रहा, सिटिंग अरेंजमेंट और पजल से। और वो अगर प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा, मान लीजिए आपसे एग्जाम में बन भी जाता है, तो वो आपका टाइम बहुत अधिक ले लेगा और टाइम का कंजम्पशन क्वेश्चन में बहुत अधिक हो रहा है। और किस किस से प्रश्न नहीं आ रहा था, जैसे ये सब है ना, कैलेंडर सबसे प्रश्न नहीं आ रहा था, घड़ी से प्रश्न नहीं आ रहा है, तो रीजनिंग का और सब पोर्शन तो ठीक ठाक ही है, बस ये जो है सिटिंग अरेंजमेंट पजल ये आपका टाइम ले लेगा और संभवतः दस नंबर के आसपास इसी से आ रहा है। मैथ की बात करें तो मैथ में त्रिकोणमिति आसानी है, अलजेब्रा आसानी है, मेंसुरेशन फार्मूला बेस्ड है, ज्योमेट्री का आई थिंक क्वेश्चन ही नहीं था, किसी में एक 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 क्वेश्चन था, तो ज्योमेट्री उतना है नहीं। मैथ ओवरऑल ठीक ठाक है, आपको एक दो क्वेश्चन जो है वो अटकाएगा, लेकिन मैथ का ठीक ठाक है। अगर सी एस आई की बात करें तो सिंपल इंटरेस्ट से आ रहा, कंपाउंड इंटरेस्ट से आ भी नहीं रहा, लेकिन हाँ थोड़ा डिफिकल्ट आता, उतना आसान नहीं आता। मतलब मैथ रीजनिंग में अगर आपका पचपन क्वेश्चन आ रहा है तो आप, आपका अगर मैथ बहुत अच्छा है तो आप पचास बावन तक अटैम्प्ट कर सकते हो, जो एवरेज है उनका पैंतालीस तक अटैम्प्ट हो सकता है मैथ रीजनिंग मिला के। बात करते हैं जीके का, तो जो एनटीपीसी वाले स्टूडेंट हैं उनसे जो मेरा बात हुआ तो उन लोगों को साइंस में बहुत अधिक कन्फ्यूज़न आ रहा था। मतलब ऐसा लग रहा था कि पढ़े तो हैं पर उसका आंसर क्या होगा एग्जैक्ट नहीं पता चल रहा था, क्योंकि उनका लंबे समय से वो छोड़ दिए हुए थे। मेरा भी ऐसा ही हाल होने वाला है, कल हालांकि हम बताएंगे।
लेकिन group D वाले से जो बात हुआ तो उन लोगों का साइंस पढ़ा हुआ तो उन्होंने कहा कि नहीं, साइंस का प्रश्न जो था बहुत अधिक हार्ड नहीं था, ठीक ठाक था, मतलब उन लोगों को थोड़ा बहुत क्वेश्चन बन रहा था। लेकिन वही जीके का जो करंट अफेयर का था, करंट अफेयर से भी सात से आठ प्रश्न आ रहे थे और वो मिक्सअप था, 2022 का भी 2021 का भी। तो मतलब ओवरऑल जो मेरा बात हुआ, जिन लोगों का मतलब मेरे नज़र में जो लोग का स्कोर या रिजल्ट ठीक ठाक आ रहा है तो उन लोगों का अटैम्प्ट तो हालांकि वो 90 से अबव किए, 92, 93 किए, पर जब मैंने पूछा कि सही कितना बनाए हो तो वही बासठ पैंसठ जो है, 62, 65 इतना के आसपास ही उनका सही स्कोर है। उसके बाद वो तुक्केबाजी किए हैं, सही हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, मतलब ऐसा स्कोर किए हैं। लेकिन जो लगातार कर रहे हैं तो देखिए डायरेक्ट किसी भरोसा करना ये हो जाता है, पर अगर आपका एग्ज़ाम में सत्तर तक भी आपका अटैम्प्ट जा रहा है, घबराइए नहीं, साठ तक भी जा रहा है, नेगेटिव लेने से बचिए। ये सब स्कोर बेस्ट स्कोर है, ठीक है ना, मतलब बहकावे में नहीं आइए, क्योंकि जो भी हम लाइव क्लास देखें एनालिसिस का, जो चाहे आप उन्नति क्लासेस का देख लो, जहाँ भी आप लोग भी देखते हो, सब देखता है, तो उस सब में जो लड़का बाहर से निकला कह रहा है कि नाइन्टी अटैम्प्ट किया है, एट्टी तो आ ही जाएगा, सेवेंटी फाइव तो आ ही जाएगा, पर रियलिटी इससे अलग है। इस चक्कर में आप ऐसा ना करना कि यार वो सब तो इतना बना के आ गया, मेरा क्या होगा, हम भी उतना रंग देते हैं। इस सब गलती से बचिएगा, आपका जैसा तैयारी है उसके अकॉर्डिंग बनाइएगा। पैंसठ सत्तर बेस्ट स्कोर है, बेस्ट अटैम्प्ट है आज वाले शिफ्ट के लिए, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से आप अपना देख के, और जिनका दूर एग्जाम है वो साइंस वाले पोर्शन को काफ़ी अच्छे से कर लीजिए। न्यूमेरिकल आसान नहीं आ रहा, क्योंकि अभी जो कुछ देर पहले हम बात किए थे उनका न्यूमेरिकल काफ़ी अच्छा है, मतलब अच्छा स्टूडेंट है, ठीक है ना। वो बता रहा था कि डायरेक्ट इक्वेशन से कोई बन ही नहीं रहा था, मतलब आपको कुछ कुछ का वैल्यू निकालना पड़ता था, लंबा इक्वेशन जा रहा था। तो न्यूमेरिकल एक आसान था, चार उसका डिफिकल्ट ही था, तो इसीलिए न्यूमेरिकल आसान नहीं आ रहा। जो आप डायरेक्ट सोचते थे फार्मूला पे बन जाएगा, तो वैसा नहीं आ रहा था। मतलब और साइंस का भी थोड़ा डिफिकल्ट प्रश्न था, कुछ प्रश्न था, एक दो प्रश्न आसान था, जीके का भी एक दो प्रश्न आसान था, जैसे रमन, ये जो सीवी रमन को प्राइज़ कब मिला था, कुछ कुछ प्रश्न आसान था, लेकिन उससे रिजल्ट तो नहीं आ जाता ना, तो इसीलिए अधिक प्रश्न जो था वो डिफिकल्ट ही था। तो इसीलिए अपने दिमाग को समझा के ऐसा नहीं कि सौ अटैम्प्ट कर दीजिएगा, थोड़ा आराम से एग्जाम दीजिएगा। और जिनका लेट से है इन सब पोर्शन पे, साइंस पे, सिटिंग अरेंजमेंट, पजल, इस पे अच्छे से फोकस कर लीजिएगा, वो आपको हेल्प करेगा। अलजेब्रा से तीन से चार प्रश्न आ रहा है फार्मूला बेस्ड, जिसका आपको मतलब वैल्यू निकालना होता है, तो वो सब थोड़ा उस पर काम कर लीजिएगा, आपको आगामी एग्जाम में हेल्प मिलेगा। तो चलिए आज का तो ओवरऑल एनालिसिस ये है, कल तो हमारा खुद ही एग्जाम है, तो कल एग्जाम देके निकलेंगे तो अच्छे से बताएंगे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।